Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंपॉर्टेंट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे भारत के मशहूर पत्रकार रोहित शर्मा जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की सीनियर वकील नाजिया इलाही खान जी, जो कि बात करेंगी बहुत ही इंपॉर्टेंट और रेडिकल मुद्दों पे, खासकर जहां पे एक शर्मनाक घटना सामने आई है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, जहां पे हिंदू छात्रों को होली खेलने से रोका गया। और दूसरी वो बात करेंगी भारत में बढ़ते घुसपैठियों के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
दाद दूंगी कि नया नगर का आपको याद है ना घटना जो महाराष्ट्र मीरा रोड नया नगर में हुआ था, उसके बाद जो मुंह तोड़ जवाब हिंदुओं ने दिया था वैसा ही जवाब चाहिए।
हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर बेंगलुरु में तेजस्वी सूर्या ने जिस हिसाब से अपना पूरा कार्यक्रम वहां पर हनुमान चालीसा का रखा और 2 दिन कंटिन्यू रखा, वैसा वैसा रिप्लाई चाहिए। उसी तरीके से मैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जितने भी हिंदू भाई बहन, मैं उनसे आग्रह करती हूँ कि मेरा सपोर्ट उनके साथ है, मैं उनके साथ खड़ी हूँ, चाहे तो मुझे बुला ले वहां पर और होली मनाए जबरदस्त। हम भी देखते हैं कि औरंगजेब का स्लीपर सेल जीतते हैं या ये रामराज जीतता है। जरूरी आ चुका है अब ये कट्टर इस्लाम वालों को ना कट्टरता से सामना करना पड़ेगा, कट्टरता से। और रही बात जिस तरह से मुझे जहां तक पता चला कि आदित्य प्रताप सिंह ने जो FIR किया है, मिसबाह कुरैसर क्या नाम है, जकीरुर रहमान जैद शिरवानी, अच्छा ये शिरवानी, ओ my God, एक शिरवानी साहिबा है, उनके कलेजे पे तो खंजरी आता रहता है, राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होती है। माँ कसम रोहित भाई, ये शिरवानी, ये जितने भी शिरवानी है ना, मुझे सड़क छाप शिरवानी लगते हैं, किसी गली कूचे के शिरवानी लगते हैं ये लोग। शाहरुख शाबरी, शोएब कुरैशी, अहमद मुस्तफा, आफ्ताब शिरवानी, फिर से शिरवानी है, शहबाज खान, फैसल त्यागी, अरमान सिद्दीकी, इन बच्चों के ऊपर, इन औरंगजेब के स्लीपर सेल के ऊपर FIR हुआ है।
हम्म।
और अब इनका डिमांड सुनिए, इनका डिमांड है कि वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के चौखट पर उस वक्त तक नमाज पढ़ते रहेंगे और धरने पर बैठे रहेंगे जब तक ये FIR खत्म नहीं किया जाता है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नियरेस्ट लोकल पुलिस स्टेशन को जा करके माइक पर बोल देना चाहिए कि पूरी जिंदगी यहाँ पर नमाज पढ़ते रहो, तुम लोग पूरी जिंदगी पढ़ते रहो, ये FIR बिल्कुल भी खत्म नहीं होगा।
राइट। अब
चाहो तो अपने अपने अब्बा औरंगजेब को और जिन्ना अब्बू जान को भी बुला करके साथ में उनको भी पढ़वा लो, तो ये FIR खत्म नहीं होने वाला है।
एक और डिस्टर्बिंग सामने आया है फैक्ट, वो ये है कि 150 के आसपास आदमी मारे गए हैं रशिया में अटैक में, और जिन्होंने हमला किया था वो पकड़े गए हैं। रशियन प्रेसिडेंट पुतिन ने अभी हाल में, अभी इस समय अभी स्पीच दी उन्होंने, और उस स्पीच में ये बोला कि हमने पकड़ लिए हैं सारे। अच्छा, जिनको पकड़ा गया है वो सारे के वो लगभग इमिग्रेंट्स थे या इमिग्रेंट्स के टच में थे, और पैसों के लिए उनको ये बोला गया था, वहां पे नौकरी नहीं मिल रही थी इन लोगों को, उनको ये बोला गया था कि तुम्हें पैसा दे देंगे, तुम वहां जाके मार देना, मतलब मर्सनरीज, पैसे के लिए लड़ने वाले लोग, पैसे के लिए हत्या करने वाले। कितना डेंजरस है ये ट्रेंड और क्या इंडिया के लिए इस पे इम्प्लीकेशन है, इंडिया को क्या स्टेप्स उठाने चाहिए?
देखिए, मैं आपको बता रही हूँ कि ये जो पश्चिम बंगाल में पंचायत इलेक्शन में आपको याद होगा कि नंगा नाच चला था पंचायत इलेक्शन, ये किसने किया?
राइट।
ये रोहिंग्या घुसपैठियों ने किया था, ये बांग्लादेशी घुसपैठियों ने किया था। अच्छा, आपको याद होगा कि आम आदमी पार्टी का अमानतुल्लाह खान, उसने बांग्लादेशी और रोहिंग्या घुसपैठियों को एंट्री कराने के लिए दिल्ली में भी राइट कराने की कोशिश कर दी थी। और आपको याद होगा कि Arvind Kejriwal जो है उसने और अमानतुल्लाह खान दोनों ने मिल करके ये रोहिंग्या घुसपैठियों को और बांग्लादेशी और पाकिस्तानी घुसपैठियों को, मुसलमान घुसपैठियों को इन लोगों ने कूलर और उसके बाद फिर चारपाई, बर्तन, कपड़ा, पैसा सब भिजवाया था, पानी की फैसिलिटीज भिजवाई थी। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगी कि ये जो घुसपैठिया होते हैं ना, ये मुसलमान घुसपैठिया जितने भी हैं, इनको रोटी और बोटी दिया ही इसीलिए जा रहा है ताकि ये भारत में बहुत बुरा कर सके। अब मैं इसको बहुत छोटे से और सिंपल एग्जाम्पल से मैं समझाना चाहूंगी रोहित भाई, ताकि बच्चा बच्चा समझ सके। आपके घर में एक गेस्ट आएगा जो आया 3 दिन के लिए है, लेकिन रह गया है 30 साल। क्या वो आपके घर को उतनी ही मोहब्बत से रखेगा जितनी मोहब्बत से आप रख रहे हैं? कभी नहीं रखेगा। क्या वो आपके परिवार को उतनी ही मोहब्बत देगा जितनी मोहब्बत आप दे रहे हैं?
सही बात।
कभी नहीं देगा। वो तो सोचेगा कि भाई मेरा अपना काम बनता, भाड़ में जाए जनता, वो तो यही सोचेगा ना। तो उस तरीके से ये जितने भी घुसपैठियां हैं, मुसलमान घुसपैठियां, ये यहाँ पर रखे ही गए हैं। जैसे ममता बनर्जी, जैसे जावेद अहमद खान, जैसे अमानतुल्लाह खान, ये लोग, ये असदुद्दीन ओवैसी, आपको याद होगा कि असदुद्दीन ओवैसी के 2 एमएलए अरेस्ट हुए थे, जो अपने एमएलए के लेटर हेड पर सबको वोटर आईडी कार्ड और रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट बना बना कर देते थे, याद होगा। तो उसी तरीके से ये लोग जानबूझ करके घुसपैठियों को रखते हैं ताकि क्रिमिनल एक्टिविटीज करवा सके, ताकि डायबोलिक जो टेररिज्म माइंड होता है वो करवा सके, आराम से करवा सके। और आप हालिया में अभी हमने बदायूं का मैटर अभी तो गर्म ही है, क्या 2 ये जो दो मुसलमान लफंदर थे, साजिद और जावेद, दो मासूम बच्चों के गला काटने में इनको एक सेकंड भी सोच हुआ, एक सेकंड भी कोई जज्बात, कोई इमोशन आया कि ये तो मासूम बच्चे हैं भाई, इनका हम क्यों काटेंगे गला? क्योंकि इनको रखा ही इसीलिए जा रहा है यहाँ पर क्रिमिनल एक्टिविटीज करने के लिए। और ये कोई अल्लाह के मानने वाले नहीं है, ये कोई प्रॉफिट मोहम्मद के मानने वाले नहीं है, ये औरंगजेब के स्लीपर सेल है, ये इब्राहिमा के मानने वाले हैं, ये औरंगजेब को फॉलो करते हैं। आप याद कीजिए कि असदुद्दीन ओवैसी के मंच पर हमेशा pakistan जिंदाबाद के नारे लगते हैं, औरंगजेब जिंदाबाद के नारे लगते हैं, बाबर जिंदाबाद, अकबर जिंदाबाद के नारे लगते हैं। ये क्यों लगता है? ये कौन लगाता है? भारत में रहते हुए हम भगत सिंह जी का नारा लगाएंगे, हम शिवाजी महाराज जी का नारा लगाएंगे, हम मराठा अशोक का नारा लगाएंगे, सम्राट अशोक जी का नारा लगाएंगे, विनोद बादल दिनेश जी का हम नारा लगाएंगे। लेकिन यहाँ क्या लगता है? गुरु गोविंद सिंह जी का हम नारा लगाएंगे। लेकिन यहाँ क्या लगता है? असदुद्दीन ओवैसी के मीटिंग में औरंगजेब का नारा लगता है, क्योंकि औरंगजेब से अभद्र, अश्लील, बदतमीज कोई मुगल था ही नहीं। सब थे, सब बुरे थे, लेकिन औरंगजेब ने सबसे ज्यादा भारत का बुरा किया, सबसे ज्यादा हिंद का बुरा औरंगजेब ने किया है। तो इसलिए औरंगजेब के ये फॉलोअर्स है और औरंगजेब मानने वाले हैं। इसलिए मैं इनको हमेशा बोलती हूँ ठरके आजम, मुगल आजम के सालार ठरके आजम और जाहिल आजम, ये असदुद्दीन ओवैसी का जाहिल आजम का फौज है।
राइट,
तो मुझे ऐसा लगता है कि रशिया का जो ये घटना है, ये भारत को बहुत बागौर गृह मंत्री जी को समझना चाहिए कि जितने भी मुसलमान घुसपैठिया यहाँ पर हैं वो आगे चल करके और भी कितने खतरनाक भारत के खिलाफ हो सकते हैं। सख्त से सख्त कार्रवाई और एनआरसी तुरंत करके इनको एकदम 9/2/11 रफू चक्कर करवाने की तुरंत जरूरत आन पड़ी है।
बिल्कुल सही। ये इसीलिए ये सीएए एनआरसी बहुत जरूरी है, क्योंकि देखिए फ्रांस में किसने हमला किया? इमिग्रेंट ने। यहां कौन हमला कर रहा है रशिया में? इमिग्रेंट। जर्मनी में कौन करता है? इमिग्रेंट। नॉर्वे में कौन करता है? इमिग्रेंट। इन इमिग्रेंट से बचना बहुत जरूरी है।
अरब में गैजेट क्या इशू किया कि भाई तुम्हारे pakistan के जो घुसपैठिया और तुम्हारे pakistan के जो टूरिस्ट आते हैं वो यहाँ पर आकर के गंदा काम करते हैं, अश्लील काम करते हैं।
हाँ,
अबू धाबी में तो खड़े होकर के ट्रैफिक का जो सबसे बड़ा पुलिस है उसने खड़े होकर के मंच पर कहा कि पाकिस्तानी सबसे ज्यादा यहाँ पर आकर के अश्लीलता का नंगा नाच करते हैं, दारू पी लेते हैं, उसके बाद फिर ये वो लोग गाड़ी रैश ड्राइविंग चला करते हैं, उन लड़कियों को छेड़ते हैं।
राइट।
तो ये सारी चीजें तो हो रही हैं। अभी देखिए ना, ऋषि सुनक जी ने कहा ना कि मुल्लों की एंट्री मेरी कंट्री में नहीं है।
हम्म।
टर्की ने बहुत सारे पाकिस्तानियों को बाहर निकाला क्योंकि वो लड़कियों की वीडियो बना के इंस्टाग्राम पे डाल रहे थे। तो ये एक डिस्टर्बिंग ट्रेंड है।
आप सोचो।
और pakistan जो मुस्लिम उम्मा की इतनी कस्में खाता है वो मुसलमानों को भी नहीं छोड़ता है, सच बात ये है। Thanks a lot Nazia ji for joining, बहुत अच्छा डिस्कशन था और जल्दी एक डिस्कशन और करेंगे। अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
जय श्री राम, हर हर महादेव।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजिया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे नाजिया खान जी ने ना सिर्फ कट्टरपंथियों को बल्कि जो हमारे देश में रह रहे शांति दूत हैं जो स्पेसिफिकली सनातनियों को टारगेट करते हैं उनको जम के उधेड़ के रख दिया। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार और इंटरेस्टिंग वीडियो में। पर अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।